तो दोस्तों हॉलीवुड की much awaited biggie film Godzilla vs Kong Indian box office पर काफी शानदार कमाई कर रही है और बॉलीवुड की फिल्मों को धूल चटा चुकी है। बताते चले दोस्तों आपको कि Godzilla vs Kong को आज इंडियन Box Office पर पाँच दिन पूरे हो चुके हैं और इन पाँच दिनों में इस फिल्म ने इंडियन सिनेमा की और बॉलीवुड की सभी बड़ी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है और दो हज़ार इक्कीस की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बन चुकी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन Box Office पर चल रही film Godzilla vs Kong, Saina, Rang De, Hathi Mere Saathi और मुंबई सागा के टोटल Box Office collections के बारे में और साथ ही साथ जानने वाले हैं कि इन फिल्मों का वर्ल्ड वाइड पर टोटल लाइफ टाइम कितना हो चुका है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म Saina के तीन दिनों के Box Office collections के बारे में, जो कि Box Office पर रिलीज हुई इस साल की पहली बायोग्राफिकल ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको परिणीति चोपड़ा नजर आई है। वहीं इस फिल्म का डायरेक्शन किया है अमोल गुप्ते ने। बताते चले दोस्तों आपको कि यह फिल्म इंडिया की बैडमिंटन स्टार Saina नेहवाल के ऊपर बनाई गई बायोपिक है, जिसके लीड में आपको परिणीति चोपड़ा नजर आई है और उनके काम को ऑडियंस काफी पसंद भी कर रही है। हालांकि दोस्तों इस फिल्म का प्रमोशन उस लेवल का नहीं हुआ जिस लेवल का इस फिल्म को होना चाहिए था और इस फिल्म में अगर कोई दूसरी और स्टार होती तो ये फिल्म काफी अच्छी कमाई कर सकती थी। लेकिन अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के अभी तक के टोटल की, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले दिन तो इंडियन Box Office पर मात्र पैंतीस लाख रुपए की ही कमाई की, जो कि एक तरह से दोस्तों काफी कम कलेक्शन है। बताते चले दोस्तों आपको कि अमोल गुप्ते के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म को बनाया काफी अच्छी तरह से गया है। लेकिन दोस्तों अगर इस फिल्म में परिणीति चोपड़ा की जगह कोई दूसरी स्टार रहती तो ये फिल्म कहीं ज्यादा कमाई करती। इस फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शंस की बात करें तो इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन कमाए हैं बत्तीस लाख रुपए। वहीं आज इस फिल्म का Box Office पर तीसरा दिन है और ऑडियंस की तरफ से मिल रहे काफी अच्छे रिव्यूज के बाद ये फिल्म आज अपने तीसरे दिन इंडियन Box Office पर चालीस लाख रुपए की कमाई करने वाली है। इस तरह से इस फिल्म का तीन दिनों का जो टोटल कलेक्शन है वो इंडियन Box Office पर हो चुका होगा एक करोड़ दस लाख रुपए का। वहीं वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमा चुकी है। Box Office पर दोस्तों ये फिल्म हो चुकी है डिजास्टर। बात करें हम लोग यहाँ पर दूसरी फिल्म यानी कि Rang de के Box Office collections के बारे में, जो कि एक तेलुगु फिल्म है और इस फिल्म के लीड में आपको हैंडसम और टैलेंटेड Nithin और ब्यूटीफुल Keerthy Suresh नजर आई है। वेंकी अतलूरी के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों इस फिल्म को भी इस हफ्ते लगभग एक हज़ार स्क्रीन पर ऑल ओवर इंडिया में रिलीज किया गया है, जिसने कि अपने पहले दिन तो इंडियन Box Office पर शानदार ओपनिंग ली और इस हफ्ते रिलीज होने वाली इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्म बनी। दोस्तों बता दें आपको कि एक रोमांटिक एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसमें Nithin, Keerthy Suresh, वेनेला किशोर और ब्रह्मा जी आपको नजर आए हैं। इस फिल्म के पहले दिन के कलेक्शंस की बात करें तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन तो शानदार ओपनिंग ली और कमाए छह करोड़ रुपए, जो कि दोस्तों एक तरह से आउटस्टैंडिंग कलेक्शन है। वहीं वर्ल्ड वाइड Box Office पर इस फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन था वो रहा था छह करोड़ अस्सी लाख रुपए का। दूसरे दिन भी दोस्तों इस फिल्म ने काफी अच्छा होल्ड किया। पब्लिक की तरफ से मिल रहे काफी अच्छे रिव्यूज के बाद दोस्तों ये फिल्म अपने दूसरे दिन चार करोड़ तीस लाख रुपए कमाने में कामयाब रही। इस तरह से दोस्तों इस फिल्म का जो दो दिनों का वर्ल्ड वाइड Box Office पर टोटल कलेक्शन है वो हो चुका था बारह करोड़ रुपए का।
आज दोस्तों इस फिल्म का Box Office पर तीसरा दिन है और आज भी ये फिल्म लगभग साढ़े चार करोड़ रुपए कमा रही है। इस तरह से इस फिल्म का अपने शुरुआती तीन दिनों का जो टोटल कलेक्शन है वो हो चुका होगा लगभग सत्रह करोड़ रुपए और लगभग बीस करोड़ रुपए के बजट से बनाई गई Nithin की ये फिल्म इंडियन Box Office पर एक सुपरहिट फिल्म साबित होने वाली है।
का।
अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस हफ्ते रिलीज हुई तीसरी फिल्म यानी कि हाथी मेरे साथी, कडान और अरण्य के Box Office collection के बारे में, जिसके लीड में आपको राणा डग्गुबत्ती, पुलकित सम्राट और विष्णु विशाल नजर आए हैं। बताते चले दोस्तों आपको कि प्रभु सोलोमान के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म को इंडियन Box Office पर हिंदी, तमिल, तेलुगु में रिलीज किया गया है। हालांकि दोस्तों इस फिल्म के हिंदी को पोस्टपोन कर दिया गया है और ये फिल्म इस हफ्ते तेलुगु और तमिल में ही रिलीज हुई है, जहां पर इस फिल्म को लगभग साढ़े आठ सौ स्क्रीन मिली है और इस फिल्म ने भी अपने पहले दिन इंडियन Box Office पर काफी अच्छी ओपनिंग ली और कमाए दो करोड़ सत्तर लाख रुपए, जो कि दोस्तों एक तरह से काफी अच्छा कलेक्शन है चार चार फिल्मों से क्लेश के बाद। इस फिल्म को दोस्तों ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिल रहे हैं और राणा डग्गुबत्ती और विष्णु विशाल को भी काफी पसंद किया जा रहा है। इस फिल्म ने दोस्तों अपने पहले दिन तो काफी अच्छी ओपनिंग ली, वहीं अपने दूसरे दिन भी इंडियन Box Office पर काफी अच्छा होल्ड करने में कामयाब रही और कमाए हैं दो करोड़ तीस लाख रुपए। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शंस की, तो दोस्तों आज भी इस फिल्म की जो मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी है वो रही है बारह से पंद्रह परसेंट की, वहीं आफ्टरनून ऑक्यूपेंसी इस फिल्म की दिखा रही है पंद्रह से अट्ठारह परसेंट की। यानी कि दोस्तों ये फिल्म आज अपने तीसरे दिन भी इंडियन Box Office पर लगभग तीन करोड़ रुपए की कमाई कर रही है और इस तरह से इस फिल्म का भी जो तीन दिनों का टोटल कलेक्शन होगा वो हो चुका होगा लगभग साढ़े सात करोड़ रुपए का। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिल रहे हैं और इस फिल्म की स्टोरी काफी इमोशनली टच्ड है, इसी वजह से यह फिल्म Box Office पर लगभग पंद्रह से अट्ठारह करोड़ रुपए कमा सकती है। हालांकि दोस्तों बजट इस फिल्म का कहीं ज्यादा है, इस वजह से यह फिल्म Box Office पर एक फ्लॉप फिल्म साबित होगी। अब देखना यह होगा दोस्तों कि इस फिल्म के हिंदी पार्ट हाथी मेरे साथी को इंडियन Box Office पर कितने करोड़ की ओपनिंग मिलती है और क्या वो फिल्म बीस करोड़ से ज्यादा की कमाई करके इस फिल्म को हिट करा पाएगी या नहीं। आपको क्या लगता है दोस्तों, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अब यहाँ पर बात कर ली जाए दोस्तों हॉलीवुड की बिगी फिल्म Godzilla vs Kong के अभी तक के टोटल Box Office collections के बारे में, जो कि इंडियन Box Office पर रिलीज होकर इंडियन फिल्मों को ही धूल चटा रही है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि एडम विनगार्ड के डायरेक्शन में बनने वाली Godzilla vs Kong, जो कि इस साल रिलीज होने वाली सबसे बड़ी हॉलीवुड की फिल्म है, इस फिल्म को दोस्तों ऑडियंस की तरफ से शानदार रिव्यूज मिल रहे हैं और साथ ही में इस फिल्म के एक्शन को और इस फिल्म के विजुअल्स को भी काफी पसंद किया जा रहा है। अपने पहले दिन इंडियन Box Office पर हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु में लगने के बाद इस फिल्म ने कमाए थे छह करोड़ चालीस लाख रुपए, जो कि इस साल रिलीज होने वाली सबसे बड़ी हॉलीवुड फिल्म बनी और इस हफ्ते रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म बनी। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को इंग्लिश में काफी पसंद किया जा रहा है, वहीं तमिल, तेलुगु में भी काफी पसंद किया जा रहा है। हिंदी में दोस्तों कई सारे सिनेमाघर बंद है, इस वजह से इस फिल्म का हिंदी में जो कलेक्शन है वो थोड़ा कम है। लेकिन अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के दूसरे, तीसरे और चौथे दिन के कलेक्शंस की, तो दोस्तों ऑडियंस की तरफ से मिल रहे शानदार रिव्यूज के बाद ये फिल्म दूसरे दिन पांच करोड़ चालीस लाख रुपए कमाने में कामयाब रही और इसी के साथ अपने शुरुआती दो ही दिनों में बारह करोड़ रुपए कमा चुकी थी। तीसरे दिन भी दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो आउटस्टैंडिंग रहे और इस फिल्म ने कमाए हैं चार करोड़ पचास लाख रुपए। वहीं अपने चौथे दिन इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे उसमें एक बार फिर से शानदार ग्रोथ देखने को मिली और इस फिल्म ने कमाए हैं सात करोड़ तीस लाख रुपए। इस तरह से दोस्तों ये फिल्म अपने शुरुआती चार ही दिनों में इंडियन Box Office पर लगभग चौबीस करोड़ रुपए कमा चुकी थी और इस हफ्ते रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म बनी थी। आज दोस्तों इस फिल्म का Box Office पर पांचवा दिन है और आज के भी जो इस फिल्म की ऑक्यूपेंसी है वो आउटस्टैंडिंग है। इस फिल्म के ज्यादातर शो हाउसफुल चल रहे हैं और यही वजह है दोस्तों कि Godzilla vs Kong आज अपने पांचवें दिन भी इंडियन Box Office पर साढ़े सात करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। इस तरह से इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो इंडियन Box Office पर हो चुका होगा इकतीस करोड़ रुपए का और यह फिल्म इंडियन सिनेमा में इस हफ्ते रिलीज होने वाली सबसे बड़ी सुपरहिट फिल्म साबित हो चुकी है। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के world wide total box office collections की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म को चाइना में भी काफी पसंद किया जा रहा है, जहां पर इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ली थी। वहीं अपने दूसरे दिन कमाए थे एक सौ सत्तर करोड़ रुपए। आज दोस्तों इस फिल्म का चाइना Box Office पर तीसरा दिन है, जहां पर यह फिल्म शानदार कमाई कर रही है और लगभग बीस मिलियन यानी कि एक सौ बयालीस करोड़ से ज्यादा की कमाई कर रही है। इस तरह से दोस्तों इस फिल्म का चाइना Box Office पर भी जो टोटल कलेक्शन है वो लगभग पाँच सौ करोड़ रुपए का हो चुका होगा। वहीं वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म अभी तक साढ़े सात सौ करोड़ रुपए कमा चुकी है। इस तरह से दोस्तों Godzilla vs Kong world wide box office पर एक बहुत ही बड़ी ब्लॉकबस्टर बन चुकी है और ऑडियंस के दिलों पर राज कर रही है। बात करें हम लोग यहाँ पर बॉलीवुड की big budget much awaited film Mumbai saga के Box Office collections के बारे में, जिसे कि पिछले हफ्ते ही इंडियन Box Office पर रिलीज किया गया था। संजय गुप्ता के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों इस फिल्म के लीड में आपको सुपरस्टार John Abraham, इमरान हाशमी, सुनील शेट्टी और कई सारे एक्टर्स नजर आए थे। Box Office पर दोस्तों इस फिल्म को लगभग दो हज़ार से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। हालांकि दोस्तों कोविड नाइन्टीन के चलते कई सारे सिनेमाघर बंद थे और कई जगहों पर तो समय के पहले ही सिनेमाघर बंद करा दिए गए थे। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को भी ऑडियंस की तरफ से तो काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला और अपने पहले दिन इस फिल्म ने चार करोड़ दस लाख रुपए की कमाई। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे कोरोना वायरस बढ़ता गया, महाराष्ट्र में इस फिल्म को लेकर कुछ खास क्रेज देखने को नहीं मिला। इस फिल्म के दोस्तों शुरुआती तीन दिनों का जो टोटल कलेक्शन था वो लगभग साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए का था, लेकिन उसके बाद इस फिल्म ने वीकडेज में कुछ खास कमाई नहीं की और इस फिल्म का इंडिया से फर्स्ट वीक का जो टोटल कलेक्शन रहा वो रहा सोलह करोड़ रुपए का और वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म अपने पहले हफ्ते में साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए कमाने में कामयाब रही। अपने दूसरे हफ्ते में इस फिल्म को तीन से चार बड़ी फिल्मों से कंपटीशन मिल रहा है। यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म ने अपने आठवें दिन कमाए तीस लाख रुपए, नौवें दिन कमाए हैं अड़तीस लाख रुपए। वहीं आज Box Office पर अपने दसवें दिन यह फिल्म लगभग साठ लाख रुपए कमा रही है। इस तरह से इस फिल्म का ऑल इंडिया नेट पर कलेक्शन हो जाता है पंद्रह करोड़ रुपए का। ऑल इंडिया ग्रॉस पर कलेक्शन हो जाता है सत्रह करोड़ तीस लाख रुपए का। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग वर्ल्ड वाइड की, तो वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म बीस करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है। हालांकि दोस्तों बजट ज़्यादा होने की वजह से ये फिल्म Box Office पर एक बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित हुई है और इस साल रिलीज होने वाली अभी तक की सभी बॉलीवुड फिल्में फ्लॉप हुई है। आपको क्या लगता है दोस्तों, अब बॉलीवुड की कौन सी फिल्म है जो कि इस साल रिलीज होने के बाद सुपरहिट या फिर ब्लॉकबस्टर हो पाएगी? Sooryavanshi, राधे या फिर सत्यमेव जयते टू? आप हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और Box Office, बॉलीवुड और सभी फिल्मों के अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।